वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह आप सभी धर्म प्रेमियों को सादर प्रणाम करती हूँ। आज मैं आपको श्रीमद् भगवत गीता का दूसरा महात्म्य है। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी से बोले कि हे लक्ष्मी, प्रथम अध्याय के महात्म्य का उत्तम आख्यान मैंने तुम्हें सुनाया। अब अन्य अध्यायों के महात्म्य को भी श्रवण करो। दक्षिण दिशा में वेदवेता ब्राह्मणों के पुरंदरपुर नामक नगर में एक देव शर्मा नामक एक विद्वान ब्राह्मण रहते थे। वे ब्राह्मण अतिथियों का सत्कार किया करते थे। वे बड़े ही स्वाध्यायशील, वेद शास्त्रों के ज्ञाता, यज्ञों का अनुष्ठान करने वाले और तपस्वियों के सदा ही प्रिय थे। उन्होंने कई तरह के यज्ञ, हवन आदि करे, देवताओं को भी तृप्त किया, परंतु उन्हें आत्म शांति नहीं मिल रही थी। वे परम कल्याणमय तत्व का ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा से प्रतिदिन प्रचुर सामग्रियों के साथ तपस्वियों की सेवा भी करने लगे। इस प्रकार शुभ आचरण करते हुए उन्हें बहुत समय बीत गया। तब एक दिन पृथ्वी पर उनके सामने एक त्यागी महात्मा जी अचानक से प्रकट हुए। वे त्यागी महात्मा जी बड़े ही अनुभवशाली, आकाश गंगा रहित, नासिका के अग्रभाग पर दृष्टि रखने वाले और शांत चित्त मनुष्य थे। निरंतर परमात्मा के चिंतन में वे संलग्न रहते थे और आनंद विभोर रहते थे। उस त्यागी तपस्वी महात्मा को देखकर देव शर्मा ने उन्हें प्रणाम किया और पूछा कि हे महात्मन, मुझे आत्म शांति कैसे प्राप्त होगी? उस त्यागी महात्मा जी ने देव शर्मा से कहा कि हे ब्राह्मण, सोपुर ग्राम के निवासी मित्रवान जो बकरियों का चरवाहा है, तुम उनके पास जाओ, वही तुम्हें प्रवचन और उपदेश देंगे। ऐसा कहकर वह त्यागी महात्मा जी जैसे प्रकट हुए थे, वैसे ही अंतर्ध्यान भी हो गए। देव शर्मा ब्राह्मण को बड़ा ही आश्चर्य हुआ। तब वे समृद्धिशाली सोपुर ग्राम में पहुंचकर उसके उत्तर भाग में एक विशाल वन में गए। उसी वन में नदी के किनारे एक शिला पर वह बकरियों का चरवाहा मित्रवान बैठा हुआ था। उसके नेत्रों से बड़ा ही आनंद झलक रहा था। वह अपलक दृष्टि से देख रहा था। वह स्थान ऐसा था कि वहां पर सभी जीव जंतु जानवर आपस का वैर भाव छोड़कर एक ही स्थान पर विचरण कर रहे थे। वहां मंद मंद वायु बह रही थी। नदी पर बकरी और शेर एक साथ जल पी रहे थे। मृगों के झुंड शांत भाव से बैठे हुए थे। मित्रवान उन सबको दया की दृष्टि से निहार रहा था और अपनी आंखों से अमृत छिड़क रहा था। वह ध्यान की मुद्रा में बैठा हुआ था। उसी रूप में उस मित्रवान ने देव शर्मा का आंखों से स्वागत किया। तब देव शर्मा उसके पास जाकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद मित्रवान का जब ध्यान का समय समाप्त हुआ, तब देव शर्मा ब्राह्मण ने बकरियों के चरवाहे मित्रवान से कहा कि हे महाभाग, मैं आत्मा का ज्ञान प्राप्त करना चाहता हूँ। मेरे इस मनोरथ को आप प्रवचन देकर पूरा कीजिए, जिसके द्वारा आपको सिद्धि प्राप्त हुई, वही सिद्धि मैं भी प्राप्त करना चाहता हूँ। देव शर्मा ब्राह्मण की बात सुनकर मित्रवान ने एक क्षण तक कुछ विचार किया और उसके बाद वह बोला कि हे विद्वान ब्राह्मण, एक समय की बात है, मैं वन में अपनी बकरियां चरा रहा था। तभी एक व्याघ्र की दृष्टि मेरे ऊपर पड़ी। ऐसा लग रहा था कि वह एक ही घास में मुझे पूरा ही चबा जाएगा। मैं मृत्यु से डरता था, इसलिए व्याघ्र को आता हुआ देखकर बकरियों के झुंड को उसके आगे करके मैं वहां से भाग गया। किंतु मेरी एक बकरी तुरंत ही सारा भय छोड़कर नदी के किनारे उस बाघ के पास चली गई और व्याघ्र भी द्वेष छोड़कर चुपचाप बकरी को देखता रहा।
उसे इस अवस्था में देखकर बकरी व्याघ्र से बोली कि अरे व्याघ्र, तुम्हें तो अभिष्ट भोजन प्राप्त हुआ है। मेरे शरीर से मांस निकालकर तुम प्रेम पूर्वक खाते क्यों नहीं? तुम इतनी देर से खड़े क्यों हो? तुम्हारे मन में मुझे खाने का विचार क्यों नहीं आ रहा है? तब व्याघ्र बकरी से बोला कि हे बकरी, इस स्थान पर आते ही मेरे मन से सारा द्वेष भाव खत्म हो गया। मेरी भूख प्यास भी मिट गई। इसलिए तुम्हारे पास होने पर भी तुम्हें खाने की मेरी इच्छा बिल्कुल समाप्त हो गई है। व्याघ्र के ऐसा कहने पर बकरी ने कहा, न जाने मैं भी कैसे निर्भय हो गए हूँ, इसमें क्या कारण हो सकता है? यदि तुम जानते हो तो मुझे बताओ। यह सुनकर व्याघ्र ने कहा कि मैं भी नहीं जानता, चलो सामने खड़े हुए उस महापुरुष से पूछते हैं। ऐसा निश्चय करके वे दोनों मेरे पास आए और वे दोनों मुझसे इसका कारण पूछने लगे। लेकिन मैंने उन दोनों को कहा कि मुझे भी इसका राज मालूम नहीं है। वहीं वृक्ष की शाखा पर एक वानर राज बैठे हुए थे। वो वानर राज हम सब की बातें सुन रहे थे। तब उस वानर राज ने कहा कि हे विप्रवर, इसका रहस्य मैं जानता हूँ। तब हम सभी ने उस वानर राज से कहा कि अगर आप जानते हैं तो आप बताइए। तब वानर राज ने कहा कि हे अजापाल, सुनो, इस विषय में मैं तुम्हें एक प्राचीन कथा सुनाता हूँ। यह सामने वन के भीतर जो बहुत बड़ा मंदिर तुम्हें दिखाई दे रहा है, इस मंदिर की स्थापना ब्रह्मा जी ने करी थी और इसमें एक शिवलिंग है। पूर्व काल में यहाँ सुकर्मा नाम का एक बुद्धिमान ब्राह्मण रहता था, जो तपस्या में हमेशा लीन रहता था और मंदिर में शिवलिंग की पूजा करता था। वह वन से फूलों को लाता और नदी के जल से भगवान शिवलिंग को स्नान कराता और फूलों से पूजा किया करता था। इस प्रकार आराधना का कार्य करते हुए सुकर्मा यहाँ निवास करता था। बहुत समय के बाद उसके समीप एक अतिथि का आगमन हुआ। सुकर्मा ने भोजन के लिए फल लाकर अतिथि को अर्पण किया और कहा कि हे विद्वान, मैं केवल तत्व ज्ञान की इच्छा से भगवान शंकर की आराधना करता हूँ। आज इस आराधना का फल मुझे प्राप्त हुआ, क्योंकि आज आप जैसे महापुरुष का यहाँ आगमन हुआ। सुकर्मा के मधुर वचन सुनकर तपस्या के धनी महात्मा अतिथि को बड़ी ही प्रसन्नता हुई और उन्होंने एक शिलाखंड पर गीता का दूसरा अध्याय लिख दिया और ब्राह्मण को कहा कि तुम नित्य प्रति इस पाठ का अभ्यास किया करो।
हे ब्राह्मण, इससे तुम्हें आत्मज्ञान की प्राप्ति होगी। ऐसा कहकर वे बुद्धिमान तपस्वी सुकर्मा के सामने ही देखते देखते ही अंतर्ध्यान हो गए। सुकर्मा बड़ा आश्चर्यचकित हुआ। उनके जाने के बाद वह निरंतर गीता के दूसरे अध्याय का अभ्यास करने लगा। दीर्घकाल के पश्चात अंतःकरण शुद्ध होकर उन्होंने आत्मज्ञान की प्राप्ति करी। फिर वे जहां जहां भी गए वहां वहां का तपोवन शांत हो गया। उसमें शीत, उष्ण, राग, द्वेष आदि बाधाएं दूर हो गई। इतना ही नहीं, उन स्थानों में भूख प्यास का कष्ट भी जाता रहा और भय भी जाता रहा। यह सब गीता के दूसरे अध्याय का जाप करने से उस सुकर्मा ब्राह्मण की तपस्या का ही प्रभाव समझो। तब मित्रवान देव शर्मा ब्राह्मण से बोला कि हे देव, वानर राज के ऐसा कहने पर मैं प्रसन्नता पूर्वक बकरी और बाघ के साथ उस मंदिर में दर्शन करने गया, जहां शिलाखंड पर गीता का दूसरा अध्याय लिखा हुआ था। मैंने वहीं पर जोर जोर से उसे पढ़ा और उसको बकरी और बाघ ने भी सुना। अतः हे भद्र पुरुष, तुम भी सदा गीता के दूसरे अध्याय का अभ्यास किया करो। ऐसा करने से तुम्हें आत्मज्ञान की प्राप्ति होगी और मुक्ति तुमसे दूर नहीं रहेगी। तब विष्णु भगवान माता लक्ष्मी से कहते हैं कि हे प्रिय, मित्रवान के इस प्रकार उपदेश देने पर देव शर्मा ने उसका पूजन किया, उसको प्रणाम किया और वापस अपने गांव आ गया। वहां देवालय में पूर्वोक्त आत्मज्ञानी महात्मा को पाकर उन्होंने यह सारा वृतांत कह सुनाया। सबसे पहले उन्हीं से द्वितीय अध्याय को पढ़ा। तब वह देव शर्मा ब्राह्मण प्रतिदिन गीता के दूसरे अध्याय का अभ्यास करने लगा, जिससे उसे आत्मज्ञान की प्राप्ति हुई और परम पद को प्राप्त हुआ। तब संजय बोले कि पूर्वोक्त प्रकार से करुणा करके व्याप्त और आंसुओं से पूर्ण तथा व्याकुल नेत्रों वाले शोकायुक्त उस अर्जुन के प्रति भगवान मधुसूदन ने यह वचन कहा, हे अर्जुन, तुमको इस विषम स्थल में यह अज्ञान किस हेतु प्राप्त हुआ? क्योंकि यह न तो श्रेष्ठ पुरुषों से आचरण किया गया है, न ही स्वर्ग को देने वाला है, न कीर्ति को देने वाला है। इसलिए हे अर्जुन, नपुंसकता को मत प्राप्त हो, यह तुम्हारे योग्य नहीं है। हे परंतप, तुच्छ हृदय की दुर्बलता को त्याग कर तुम युद्ध के लिए खड़े हो जाओ। तब अर्जुन ने कहा कि हे मधुसूदन, मैं रणभूमि में भीष्म पितामह और द्रोणाचार्य के प्रति किस प्रकार बाणों को करके युद्ध करूंगा? क्योंकि हे अरिसूदन, वे दोनों ही पूजनीय हैं। इसलिए इन महानुभाव गुरुजनों को न मारकर इस लोक में भिक्षा का अन्न भी भोगना कल्याणकारक मैं समझता हूँ, क्योंकि गुरुजनों को मारकर भी इस लोक में रुधिर से सने हुए अर्थ और काम रूप भोगों को ही तो भोगूँगा। और हम लोग यह भी नहीं जानते कि हमारे लिए क्या करना श्रेष्ठ है, अथवा यह भी नहीं जानते कि हम जीतेंगे या वे जीतेंगे, और जिनको मारकर हम जीना भी नहीं चाहते वे ही धृतराष्ट्र के पुत्र हमारे सामने खड़े हैं। इसलिए कायरता रूप दोष करके उपहत हुए स्वभाव वाले और धर्म के विषय में मोहित चित्त हुआ मैं आपको पूछता हूँ, जो कुछ निश्चय किया हुआ कल्याणकारक साधन हो वह मेरे लिए कहिए, क्योंकि मैं आपका शिष्य हूँ। इसलिए आपके शरण हुए मेरे को आप शिक्षा दीजिए, क्योंकि भूमि में निष्कंटक धन धान्य संपन्न राज्य को और देवताओं के स्वामी पने को प्राप्त होकर भी उस उपाय को नहीं देखता हूँ जो कि मेरी इंद्रियों के सुखाने वाले शोक को दूर कर सके। तब संजय बोले कि हे राजन, निंद्रा को जीतने वाले अर्जुन अंतर्यामी श्री कृष्ण महाराज के प्रति इस प्रकार कहकर फिर श्री गोविंद भगवान से युद्ध नहीं करूंगा, ऐसा कहकर चुप हो गए। उसके बाद हे भारतवंशी धृतराष्ट्र, अंतर्यामी श्री कृष्ण महाराज ने दोनों सेनाओं के बीच में उस शोक युक्त अर्जुन को हंसते हुए ये वचन कहे, हे अर्जुन, तू न शोक करने योग्य के लिए शोक करता है और पंडितों के से वचनों को कहता है, परंतु पंडित जन जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए भी शोक नहीं करते, क्योंकि आत्मा नित्य है, इसलिए शोक करना अयुक्त है। वास्तव में न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था अथवा तू नहीं था अथवा यह राजा लोग नहीं थे, और न ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे। किंतु जैसे जीवात्मा की इस देह में कुमार, युवा, वृद्धावस्था होती है, वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ति होती है। उस विषय में धीर पुरुष नहीं मोहित होता है। अर्थात जैसे कुमार, युवा, जरा अवस्था रूप स्थूल शरीर का विकास अज्ञान से आत्मा में भासता है, वैसे ही एक शरीर से दूसरे शरीर को प्राप्त होना रूप सूक्ष्म रूप सूक्ष्म शरीर का विकार भी अज्ञान से ही आत्मा में भासता है। इसलिए तत्व को जानने वाला धीर पुरुष इस विषय में नहीं मोहित होता। हे कुंती पुत्र, सर्दी गर्मी सुख दुख को देने वाले इंद्रिय और विषयों के संयोग तो क्षणभंगुर और अनित्य है।
इसलिए हे भरतवंशी अर्जुन, उनको तू सहन कर, क्योंकि हे पुरुष श्रेष्ठ, सुख दुख को समान समझने वाले जिस धीर पुरुष को यह इंद्रियों के विषय व्याकुल नहीं कर सकते, वह मोक्ष के लिए योग्य होता है। और हे अर्जुन, असुत वस्तु का तो अस्तित्व ही नहीं है और सत का अभाव नहीं है। इस प्रकार इन दोनों का ही तत्व ज्ञानी पुरुषों द्वारा देखा गया है। इस न्याय के अनुसार नाश रहित तो उसको जान की जिससे यह संपूर्ण जगत व्याप्त है, क्योंकि इस अविनाशी का विनाश करने को कोई भी समर्थ नहीं है। और इस नाश रहित अप्रेमीय नित्य स्वरूप जीवात्मा के यह सब शरीर नाशवान कहे गए हैं। इसलिए हे भरतवंशी अर्जुन, तू युद्ध कर। जो इस आत्मा को मारने वाला समझता है अथवा जो इसको मरा मानता है, वे दोनों वे दोनों ही नहीं जानते, क्योंकि यह आत्मा न मारता है और न मारा जाता है। यह आत्मा किसी काल में भी नहीं जन्मता न मरता है और न यह आत्मा हो इसके लिए होने वाला है, क्योंकि यह अजन्मा, नित्य, शाश्वत और पुरातन है। शरीर के नाश होने पर भी आत्मा का नाश नहीं होता। हे पृथ्वी पुत्र अर्जुन, जो पुरुष इस आत्मा को नाश रहित नित्य, अजन्मा, अव्यय जानता है, वह पुरुष किसे किसको मरवाता है और किसे किसको मारता है। और यदि तू कहे तो मैं तो शरीरों के वियोग का शोक करता हूँ, तो यह भी उचित नहीं है, क्योंकि जैसे मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर दूसरे नए वस्त्र को ग्रहण करता है, वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीर को त्याग कर नए शरीर को धारण करती है। इसलिए हे अर्जुन, इस आत्मा को शस्त्र आदि नहीं काट सकता, इसको आग नहीं जला सकती, इसको जल गीला नहीं कर सकता, इसको वायु नहीं सुखा सकती, क्योंकि यह आत्मा अच्छेद्य है, यह आत्मा अदाह है, अक्लेद है, अशोष्य है, और यह आत्मा निसंदेह नित्य सर्वव्यापक अचल स्थिर रहने वाला और सनातन है। यह आत्मा अव्यक्त अर्थात इंद्रियों का अविषय और यह आत्मा अचिंत्य अर्थात मन का अविषय है और यह आत्मा विकार रहित अर्थात न बदलने वाला कहा गया है। इसलिए हे अर्जुन, इस आत्मा को ऐसा जानकर तू शोक करने योग्य नहीं है, अर्थात तुझे शोक करना उचित नहीं है। यदि तू इसको सदा जन्मने और सदा मरने वाला माने तो भी हे अर्जुन, इस प्रकार शोक करने को तू योग्य नहीं है, क्योंकि ऐसा होने से तो जन्मने वाले ने निश्चित मृत्यु और मरने वाले का निश्चित जन्म होना सिद्ध हुआ है। इससे भी तू इस बिना उपाय वाले विषय में शोक करने के तू योग्य नहीं है।
यह भीष्म आदि को के शरीर माया में होने से अनित्य है, इससे शरीर के लिए भी शोक करना उचित नहीं है, क्योंकि हे अर्जुन, संपूर्ण प्राणी जन्म से पहले बिना शरीर वाले और मरने के बाद भी बिना शरीर वाले ही हैं, केवल बीच में ही शरीर वाले प्रतीत होते हैं। फिर उस विषय में क्या चिंता करना है अर्जुन, यह आत्म तत्व बड़ा गहन है, इसलिए कोई महापुरुष ही इस आत्मा को आश्चर्य की जो देखता है और वैसे ही दूसरा कोई महापुरुष ही आश्चर्य की त्यों इसके तत्व को कहता है और दूसरा कोई भी इस आत्मा को आश्चर्य की जो सुनता है और कोई कोई सुनकर भी इस आत्मा को नहीं जानता। हे अर्जुन, यह आत्मा सबके शरीर में सदा ही अवध्य है, इसलिए संपूर्ण भूत प्राणियों के लिए तू शोक करने के योग्य नहीं है और अपने धर्म को देखकर भी तू भय करने के लिए योग्य नहीं है, क्योंकि धर्म युक्त युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्याणकारक कर्तव्य क्षत्रिय के लिए नहीं है। हे पार्थ, अपने आप प्राप्त हुए और खुले हुए स्वर्ग के द्वार रूप इस प्रकार के युद्ध को भाग्यवान क्षत्रिय लोग ही पाते हैं। और यदि तू इस धर्मयुक्त संग्राम को नहीं करेगा तो स्वधर्म को और कीर्ति को खोकर पाप को ही प्राप्त होगा और सब लोग तेरी बहुत काल तक रहने वाले अपकीर्ति को भी कथन करेंगे और अपकीर्ति माननीय पुरुष के लिए मरण से भी बुरी है। और जिनके तू बहुत माननीय होकर भी अब तुच्छता को प्राप्त होगा, वे महारथी लोग तुझे भय के कारण युद्ध में उपराम हुआ मानेंगे और तेरे वेरी लोग तेरे सामर्थ्य की निंदा करते हुए बहुत से न कहने योग्य वचनों को कहेंगे। फिर उससे अधिक दुख और क्या होगा? इससे युद्ध करना तेरे लिए सब प्रकार से अच्छा है, क्योंकि या तो मरकर स्वर्ग को प्राप्त होगा अथवा जीत कर पृथ्वी को भोगेगा। इसलिए हे अर्जुन, युद्ध के लिए निश्चय वाला होकर खड़ा हो। यदि तुझे स्वर्ग और राज्य की इच्छा न हो तो भी सुख दुख लाभ हानि जय पराजय को समान समझकर इसके उपरांत युद्ध के लिए तैयार हो जा। इस प्रकार युद्ध करने से तू पाप को प्राप्त नहीं होगा। हे पार्थ, यह बुद्धि के लिए ज्ञान योग के विषय में कही गई और इसी को अब निष्काम कर्म योग के विषय में सुन कि जिस बुद्धि से युक्त हुआ तू कर्म के बंधन को अच्छी तरह से नाश करेगा। इस निष्काम कर्म योग में आरंभ का अथवा बीच का नाश नहीं है और उल्टा फल स्वरूप दोष भी नहीं होता। इसलिए इस निष्काम कर्म योग रूप धर्म का थोड़ा भी साधन जन्म मृत्यु रूप महान भय से उद्धार कर देता है। हे अर्जुन, इस कल्याण मार्ग में निश्चयात्मक बुद्धि एक ही है और अज्ञानी पुरुषों की बुद्धियां बहुत भेदों वाली अनंत होती है। हे अर्जुन, जो सहकामी पुरुष केवल फलश्रुति में प्रीति रखने वाले, स्वर्ग को ही परम श्रेष्ठ मानने वाले, इससे बढ़कर और कुछ नहीं है। ऐसे कहने वाले हैं, वे अविवेकजनी, अविवेकजन जन्म रूप कर्मफल को देने वाली और भोग तथा ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए बहुत सी क्रियाओं के विस्तार वाली इस प्रकार की जिस दिखाऊ शोभायुक्त वाणी को कहते हैं, उस वाणी द्वारा हरे हुए चित्त वाले तथा भोग और ऐश्वर्य में आसक्ति वाले उन पुरुषों के अंतःकरण में निश्चयात्मक बुद्धि नहीं होती है। अर्जुन, सब वेद तीन गुणों के कार्य रूप संसार को विषय करने वाले अर्थात प्रकाश करने वाले हैं, इसलिए तू असंसारी अथवा निष्कामी और सुख दुख आदि द्वंद्वों से रहित नित्य वस्तु में स्थित तथा योग क्षेम को न जाने वाला और आत्मपरायण हो, क्योंकि मनुष्य का सब ओर से परिपूर्ण जलाशय के प्राप्त होने पर छोटे जलाशय में जितना प्रयोजन रहता है, अच्छी प्रकार ब्रह्मा को जानने वाले ब्राह्मण का भी सब वेदों में उतना ही प्रयोजन होता है। जैसे बड़े जलाशय के प्राप्त हो जाने पर जल के लिए छोटे जलाशय की आवश्यकता नहीं रहती, वैसे ही ब्रह्मानंद की प्राप्ति होने पर आनंद के लिए वेदों की आवश्यकता नहीं होती। इससे तेरा कर्म करने मात्र में ही अधिकार होवे, फल में कभी नहीं, और तू कर्मों के फल की वासना वाला भी मत हो तथा तेरी कर्म न करने में भी प्रीति न होवे। हे धनंजय, आसक्ति को त्याग कर तथा सिद्धि और असिद्धि में समान बुद्धि वाला होकर योग में स्थित हुआ कर्मों को कर। यह समत्व भाव ही योग नाम से जाना जाता है। इस समत्व रूप बुद्धि योग से सकाम कर्म अत्यंत तुच्छ है, इसलिए हे धनंजय, समत्व बुद्धि योग का आश्रय ग्रहण कर, क्योंकि फल की वासना वाले अत्यंत दीन होते हैं। समत्व बुद्धि युक्त पुरुष पुण्य पाप दोनों को इस लोक में ही त्याग देता है, अर्थात उनसे लिपायमान नहीं होता। इसलिए समत्व बुद्धि योग के लिए ही चेष्टा कर। यह समत्व बुद्धि योग ही कर्मों में चतुरता लाता है, अर्थात कर्म बंधन से छूटने का उपाय है, क्योंकि बुद्धि योग युक्त ज्ञानी जन कर्मों से उत्पन्न होने वाले फल को त्याग कर जन्म रूप बंधन से छूटे हुए निर्दोष अर्थात अमृतमय परमपद को प्राप्त होते हैं। हे अर्जुन, जिस काल में तेरी बुद्धि मोह रूप दलदल को बिल्कुल तर जाएगी, तब तू सुनने योग्य और सुने हुए के वैराग्य को प्राप्त होगा। जब तेरी अनेक प्रकार के सिद्धांतों को सुनने से विचलित हुई बुद्धि परमात्मा के अनुरूप में अचल और स्थिर ठहर जाएगी, तब तू समत्व रूप योग को प्राप्त हो जाएगा। इस प्रकार भगवान के वचनों को सुनकर अर्जुन ने कहा कि हे केशव, समाधि में स्थिर स्थिर बुद्धि वाले पुरुष का क्या लक्षण है और स्थिर बुद्धि पुरुष कैसे बोलता है, कैसे बैठता है, कैसे चलता है। इसके बाद श्री कृष्ण बोले, हे अर्जुन, जिस काल में यह पुरुष मन में स्थित संपूर्ण कामनाओं को त्याग देता है, उस काल में आत्मा से ही आत्मा में संतुष्ट हुआ स्थिर बुद्धि वाला कहा जाता है तथा दुखों की प्राप्ति में उद्वेग रहित है। मन जिसका और सुखों की प्राप्ति में दूर हो गई है, स्पृहा जिसकी तथा नष्ट हो गया है राग, भय और क्रोध जिसके, ऐसा मुनि स्थिर बुद्धि कहा जाता है। जो पुरुष सर्वत्र स्नेह रहित हुआ उन शुभ तथा अशुभ वस्तुओं को प्राप्त होकर न प्रसन्न होता है, न द्वेष करता है, उस, उसकी बुद्धि स्थिर है। और कछुआ अपने अंगों को जैसे समेट लेता है, वैसे ही यह पुरुष सब ओर से अपनी इंद्रियों को इंद्रियों के विषयों में समेट लेता है, तब उसकी बुद्धि स्थिर होती है। यद्यपि इंद्रियों के द्वारा विषयों को न ग्रहण करने वाले पुरुषों के भी केवल विषय तो निवृत्त हो जाते हैं, परंतु राग नहीं निवृत्त होता। और इस पुरुष का तो राग भी परमात्मा को साक्षात करके निवृत्त हो जाता है। और हे अर्जुन, जिससे कि यह यत्न करते हुए बुद्धिमान पुरुष के भी मन को यह प्रमथन स्वभाव वाली इंद्रियां बलात्कार से हर लेती है, इसलिए मनुष्य को चाहिए कि उन संपूर्ण इंद्रियों को वश में करके समाहित चित्त हुआ मेरे परायण स्थिर होवे, क्योंकि जिस पुरुष के इंद्रियां वश में होती हैं उसकी ही बुद्धि स्थिर होती है। हे अर्जुन, मन सहित इंद्रियों को वश में करके मेरे परायण न होने से मन के द्वारा विषयों का चिंतन होता है और विषयों को चिंतन करने वाले पुरुष की उन विषयों में आसक्ति हो जाती है और आसक्ति से उन विषयों की कामना उत्पन्न होती है और कामना में विघ्न पड़ने से क्रोध उत्पन्न होता है। क्रोध से अविवेक अर्थात मूढ़ भाव उत्पन्न होता है और अविवेक से स्मरण शक्ति भ्रमित हो जाती है और स्मृति के भ्रमित हो जाने से बुद्धि अर्थात ज्ञान शक्ति का नाश होता है और बुद्धि के नाश होने से यह पुरुष अपने श्रेय साधन से गिर जाता है। परंतु स्वाधीन अंतःकरण वाला पुरुष राग द्वेष से रहित अपने वश में की हुई इंद्रियों द्वारा विषयों को भोगता हुआ अंतःकरण की प्रसन्नता और स्वच्छता को प्राप्त होता है। उस निर्मलता के होने पर इसके संपूर्ण दुखों का अभाव हो जाता है और उस प्रसन्न चित्त वाले पुरुष की बुद्धि शीघ्र ही अच्छी प्रकार स्थिर हो जाती है। इसलिए हे अर्जुन, साधन रहित पुरुष के अंतःकरण में श्रेष्ठ बुद्धि नहीं होती और उस अयुक्त के अंतःकरण में आस्तिक भाव भी नहीं होता और बिना आस्तिक भाव वाले पुरुष को शांति भी नहीं मिलेगी। फिर शांति रहित पुरुष को सुख कैसे प्राप्त हो सकता है? क्योंकि जल में वायु नाव को जैसे हर लेती है, वैसे ही विषयों में विचरती हुई इंद्रियों के बीच में जिस इंद्रिय के साथ मन रहता है, वह वह एक ही इंद्रिय इस अयुक्त पुरुष की बुद्धि को हरण कर लेती है। इसलिए हे महाबाहो, जिस पुरुष की इंद्रियां सब प्रकार इंद्रियों के विषयों में वश में की हुई होती है, उसकी बुद्धि स्थिर होती है। और हे अर्जुन, संपूर्ण भूत प्राणियों के लिए जो रात्रि है, उस नित्य शुद्ध बोध स्वरूप परमानंद में भगवत को प्राप्त हुआ योगी पुरुष जागता है। और जिस नाशवान क्षणभंगुर सांसारिक सुख में सब भूत प्राणी जागते हैं, तत्व को जानने वाले मुनि के लिए वह रात्रि है। जैसे सब ओर से परिपूर्ण अचल प्रतिष्ठा वाले समुद्र के प्रति नाना नदियों के जल उसको चलायमान न करते हुए ही समा जाते हैं, वैसे ही जिस स्थिर बुद्धि पुरुष के प्रति संपूर्ण भोग किसी प्रकार का विकार उत्पन्न किए बिना ही समा जाता है, वह पुरुष परम शांति को प्राप्त होता है, न कि भोगों को चाहने वाला। क्योंकि जो पुरुष संपूर्ण कामनाओं को त्याग कर ममता रहित और अहंकार रहित स्पृहा रहित हुआ बरतता है, वह शांति को प्राप्त होता है। इसलिए हे अर्जुन, यह ब्रह्म को प्राप्त हुए पुरुष की स्थिति है, इसको प्राप्त होकर मोहित नहीं होता और अंतकाल में भी इस निष्ठा में स्थिर होकर ब्रह्मानंद को प्राप्त हो जाता है। इस तरह आज मैंने आपको श्रीमद् भगवद गीता का दूसरा महात्म्य और दूसरा अध्याय सुनाया। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे के महात्म्य और अध्याय के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।